अगर आप किसी मुवी या वीडियो को कनवर्ट करना चाहते हैं MP4 में वो भी कुछ सेकिंड में तो ये वीडियो आपके लिए है जी दोस्तो इस वीडियो में आप देखेंगे कि कुछ ही सेकिंड में 1GB से भी ज्यादा साइज की वीडियो आप कुछ ही पलों में कुछ सेकिं जो की spelling आपको नजर आ रहे हैं इस spelling करने के बाद जैसे ही आप enterprise करेंगे तो आपके सामने ये site नजर आएगी इस site पर यहाँ पर आपने click कर देना है जैसे आप click करेंगे तो उस site का main page आपके सामने हुगा X media record site तो यहाँ पर 64 bit का software link दिया गया है यहाँ पर click करता हूँ तो यह download होना शुरू हो गया है जब तक यह download होता है आप video को like कर सकते है जैसे ही download हो जाता है download folder में जाकर आप इसको double click करेंगे software को और यहाँ पर nest click करेंगे अगर आप इसका desktop shortcut बनाना चाते हैं तो वहाँ click कर सकते हैं फिर यहाँ पर हम next पर click करेंगे तो जैसे की software यह install हो रहा है अब यह software install हो चुगा है और आप हम start button पर click करके इसको open करते हैं तो यह इसका look है software की यहाँ पर आपने click करना है और जिस format में आप result चाते हैं उसको select कर लेना है मैं यहाँ पर MP4 select कर लेता हूं और यह दूसरे type यह option भी हम MP4 select करेंगे यहाँ पर click करेंगे तो जूस फाइल को हम convert करना जाते हैं उस फाइल को select कर लेंगे जैसे की मैं इस फाइल को convert करना जाता हूं यह mkv type में है इसका format है mkv यहाँ properties में जाके मैं चेक करके दिखाता हूं आपको दिखिए dot mkv format है हम इसको open करते हैं और इसकी दो setting और बहुत जुरूरी है करनी वो है कि यहाँ पर आपने वीडियो पर click करना है click करने पर आपको यह mode में जाकर copy को select कर लेना है और इसी परकार audio वाली option में जाकर यहाँ भी आपने copy select कर लेना है यहाँ नीचे जो आपको destination address नजरा रहा है जहाँ पर आप अपनी converted file save करना चाते हैं यहाँ पर उसका address आप change कर सकते हैं मैं यही रखता हूँ यहाँ पर आपने plus पर add q पर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर click कर देना है encode पर और आपकी file convert होना शुरू हो जाएगी आपकी वीडियो जस्ट कुस सेकिंड में ही convert हो जागी आप देख रहे हैं इसकी speed को जस्ट चार-पांस सेकिंड होए है और file convert होने को है और देखी यह file convert हो चुकी है यह कह रही है हम successful convert हो चुकी है यहाँ हम ok press कर देंगे और यह address जहाँ पर file save है यहाँ से मैं copy करके वहाँ पर इसका address paste करके उस video को देखते हैं कि यह convert हो चुकी है या नहीं इसको हम right click करके इसकी property check करके देखते हैं कि इसका format क्या है देखिए दोस्तो आब यह mp4 में convert हो चुकी है अब एक बार इसको play करके भी देख लेते हैं इसको double click किया तो देखिए दोस्तो यह play हो रही है तो इस प्रकार किसी भी वीडियो को किसी भी format में चाहे वो mkv हो या कोई और वीडियो mp4 जो की हर device पर हर mobile पर हर tv पर चल पाती है इसलिए मैं mp4 में convert कर रहा था तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में अब तक के लिए नमश्कार हां दोस्तो हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा और comment में जरूर लिखेगा कि अगली वीडियो आप किस टॉपिक पर चाते हैं